Hey guys welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किसी भी Firebolt Smartwatch के अंदर गेम्स वगैरह कैसे डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरे पास है Firebolt Vogue Smart Watch। यहाँ पे एक बार मैं इसका अबाउट सेक्शन भी बता देता हूँ। तो फायरबोल्ट 131 इसका नाम है और Firebolt Vogue Smart Watch के अंदर लाइव आज के इस वीडियो में आपको गेम्स वगैरह डाउनलोड करके बताऊंगा। बाकी सबसे अच्छी बात यह है कि आज के इस वीडियो में मैं गिव अवे अनाउंस कर रहा हूँ और गिव अवे एक वॉच का नहीं होने वाला है बल्कि फाइव फाइव वॉचेस का होने वाला है। तो बेसिकली मैंने फाइव एप्पल वॉच अल्ट्रा मंगाई है गिव अवे के लिए और इन सभी का गिव अवे होने वाला है। गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक करो और नीचे एक कमेंट ड्रॉप कर दो। हर सेवन डेज के बाद एक एक वॉच का विनर अनाउंस होता रहेगा और उस तरीके से फाइव विनर्स चूज हो जाएंगे फाइव एप्पल वॉच अल्ट्रा के लिए। तो इन सभी का गिव अवे हो रहा है, तो पार्टिसिपेट जल्दी से जल्दी कर लो क्योंकि फाइव स्मार्ट वॉचेस है तो फिर जीतने के चांसेस बहुत ज्यादा है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं कि Swiggy पे जैसा कि आप जानते हो कि काफी सारे ऑफर्स वगैरह तो चलते ही रहते हैं, पर मेरी तरफ से आपको टू एडिशनल ऑफर्स मिल सकते हैं। तो बेसिकली मैंने जो लिंक प्रोवाइड की हुई है डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप Swiggy एप्लीकेशन को डाउनलोड करोगे तो आपको फर्स्ट सेवन ऑर्डर्स फ्री में मिलेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो फोर फ्री ऑर्डर दिखा रहा है क्योंकि थ्री मैं ऑलरेडी प्लेस कर चुका हूं। तो आपको सेवन ऑर्डर्स फ्री में मिल जाएंगे, प्लस फर्स्ट ऑर्डर पे आपको फ्लैट नाइन्टी रुपीज का ऑफ मिल जाएगा। तो मैंने जो लिंक दी हुई है डिस्क्रिप्शन में, वहां से डाउनलोड करोगे तो आपको नाइन्टी रुपीज का फ्लैट डिस्काउंट और सेवन फ्री ऑर्डर्स मिल जाएंगे। तो आप अगर चाहो तो Swiggy एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो, लिंक प्रोवाइड की हुई है डिस्क्रिप्शन में। तो सबसे पहले आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए फ़ोन के अंदर एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। तो यहाँ पे उस एप्लीकेशन का नाम होने वाला है एफ बी एक्टिव और ये एप्लीकेशन आपको easily app store as well as play store दोनों पे ही मिल जाएगा। तो आप इस एप्लीकेशन को आराम से डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर आप चाहो तो इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। तो इस एप्लीकेशन को मैं एक बार ओपन कर देता हूँ। यहाँ पे वैसे ये लॉगिन वगैरह करने के लिए बोलेगा, पर मैंने ऑलरेडी कर रखा है तो अभी नहीं बोलेगा। बाकी आप लॉगिन कर लेना, बहुत इजी सा प्रोसेस है, उसमें इतना कुछ टफ नहीं है। बाकी यहाँ पे आपको जस्ट यहाँ पे आके ऐड डिवाइस पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे मेरी वॉच का नाम लिखा चुका है फायरबोल्ट 131, तो इसके ऊपर क्लिक करके मैं कनेक्ट कर देता हूँ। ओके, अब वॉच के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हो कनेक्ट हो चुकी है, कनेक्टेड लिखा चुका है। तो आप देख सकते हो कनेक्ट होते ही यहाँ पे इसके जो डायल्स वगैरह आ गए हैं। वैसे इस एप्लीकेशन के अंदर बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आप वॉच फेसेस वगैरह भी ऐड कर सकते हो और भी कई सारे ऑप्शन है, आप चेक कर ही सकते हो। बाकी आज का हमारा मेन पर्पस है फायरबोल्ट की स्मार्ट वॉच के अंदर गेम्स डाउनलोड करना, तो वो आपको बता देता हूँ। ऐप्स मार्केट में जाना होगा आपको और थोड़ा ये लोड होने में टाइम लेता है, बट यहाँ पे आप देख सकते हो कि काफ़ी सारे गेम्स आ चुके हैं इस एप्लीकेशन के अंदर और इनमें से कोई भी गेम आप इंस्टॉल कर सकते हो फायरबोल्ट की स्मार्ट वॉच के अंदर। तो लिटिल डायनासोर अच्छा लग रहा है तो इसको मैं इंस्टॉल कर देता हूँ। ओके, बैटरी वॉच की लो है तो एक बार मैं इसे चार्ज पे लगा देता हूँ। ओके, सो वॉच चार्ज हो चुकी है और ये डायनासोर वाला गेम तो मैं इंस्टॉल कर भी चुका हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इंस्टॉल लिखा आ चुका है और वॉच के अंदर मैं प्ले करके बताता हूँ ये वाला गेम। तो यहाँ पे आपको जाना होगा बेसिकली गेम वाले ऑप्शन के अंदर और इसके अंदर डायरेक्टली आपको ये गेम देखने को मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो कि ये डायनासोर वाला गेम आ चुका है और इसको खेल सकते हैं इस तरीके से। काफ़ी इंटरेस्टिंग सा गेम है। बाकी इस तरीके से आप कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो। मैं एक दो एप्लीकेशन और डाउनलोड करके बताता हूँ। तो यहाँ पे नेक्स्ट अपन डाउनलोड करते हैं वैक ए मोल। ये थोड़ा ठीक गेम दिख रहा है तो इसको मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे डाउनलोडिंग लिखा आ चुका है। इंस्टॉल होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, max to max one minute लगता है। तो वन मिनट का आपको वेट करना पड़ेगा। ओके, सो ये वाला गेम इंस्टॉल हो चुका है और आपको एक चीज़ ध्यान रखनी होगी कि जैसे ही कोई नया गेम इंस्टॉल करोगे तो पिछला वाला गेम अपने आप अनइंस्टॉल हो जाएगा। तो फिर एक टाइम पे आप एक ही गेम रख सकते हो। तो यहाँ पे मैं गेम पे चाहता हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाला गेम आ चुका है और यहाँ पे I think इसको हिट करना होगा। ओके, सो ये वाला गेम खेल के भी आप टाइम पास कर सकते हो इस तरीके से। बाकी नेक्स्ट अब एक गेम और बता देता हूँ आपको। तो इसके बाद अपन डाउनलोड करते हैं बलून वाला गेम, ये थोड़ा इंटरेस्टिंग दिख रहा है। ओके, सो बलून वाला गेम भी इस वॉच के अंदर इंस्टॉल हो चुका है और इस वाले गेम को भी एक बार टेस्ट कर लेता है। ओके ओके, तो यहाँ पे बेसिकली आपको बलून को बर्स्ट करना होगा। ठीक है, तो ये भी टाइम पास के लिए काफ़ी सही है। बाकी आप इस तरीके से एप्लीकेशंस वगैरह डाउनलोड करके, गेम्स वगैरह डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो इस स्मार्ट वॉच के अंदर। होपफुली आज का वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से करना। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।